नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं एफसीआई की नई वैकेंसी जो कि निकाली गई है assistant grade third, steno grade second और जूनियर इंजीनियर के पदों पर। इसके बारे में आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आप इस नए वैकेंसी में फॉर्म भरेंगे। इसके साथ ही बेसिक डिटेल्स भी देंगे। ऐसे में आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। आइए वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि आप फॉर्म कैसे भरेंगे। आपको बता दें असिस्टेंट ग्रेड थर्ड और अन्य पोस्ट का जो फॉर्म है वो भरने के लिए आपको सबसे पहले रिक्रूटमेंट FCI dot in पर आ जाना होगा। कुछ इस प्रकार का पेज आपको देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पर जो आप ये सेकंड नंबर वाला रिक्रूटमेंट देख रहे हैं इस पर आप क्लिक करेंगे। डायरेक्ट लिंक की बात करें तो आपको मिल जाएगा हमारी website education India live dot com पर। आप गूगल में सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कमेंट बॉक्स में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी मिल जाएगा, तो वहां जाकर भी आप डायरेक्ट लिंक पा सकते हैं और इस पेज पर आ सकते हैं। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि फॉर्म आपको कैसे भरना है। तो यहाँ पर आपको क्लिक here देखने को मिल रहा होगा, क्लिक here पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। फिर आप click here for new registration पर क्लिक करेंगे और अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन करके रखा है तो आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और सिक्योरिटी कोड डालकर सबमिट पर क्लिक करेंगे और लॉगिन करने के बाद आप फॉर्म भर देंगे। और अगर आप पहली बार यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आप यहाँ पर click here for new registration पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आप क्या करेंगे, फर्स्ट नेम, फिर आप यहाँ पर क्या करेंगे, अपना नाम कंफर्म करेंगे, फिर मिडल नेम डालेंगे, उसे भी आप कंफर्म करेंगे, फिर अपना लास्ट नेम डालेंगे और उसे भी आप कंफर्म करेंगे। यहाँ पर आपका फुल नेम बता दिया जाएगा। फिर आप नीचे आएंगे तो मोबाइल नंबर के सेक्शन में आप मोबाइल नंबर डालेंगे और उसे भी आप कंफर्म कर लेंगे। अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर डालने की आवश्यकता नहीं है, फिर भी अगर आप चाहे तो डाल सकते हैं। ईमेल आईडी डालेंगे और उसे भी आप कंफर्म करेंगे। सिक्योरिटी कोड डालने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। ये जानकारी हम फिल करते हैं और आपको अगले ऑप्शन पर लेकर चलते हैं। जैसे दोस्तों आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आप फोटो एंड सिग्नेचर के पेज में आ जाएंगे। यहाँ पर आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा आपके फोन पर एक मैसेज भी भेज दिया गया है जिसमें पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन नंबर बताए जाएंगे। यहाँ पर नीचे आना है और अपना फोटोग्राफ यहाँ पर अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पर कंफर्म कर लेना है। फिर दूसरे ऑप्शन में आपको यहाँ पर अपने साइन अपलोड करने हैं और उसे भी आप कंफर्म करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। यहाँ पर बेसिक और उसके बाद क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस डिटेल्स वगैरह आपको देनी होगी।
तो यहाँ से आप क्या करेंगे, जोन जो है सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आप पोस्ट भी एक सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपको पोस्ट फिल करनी है उसे आप सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर नीचे आएंगे तो अपनी कैटेगरी यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर जो है नीचे आने के बाद आपको देखने को मिलेगा are you a person with benchmark disability of 40% and above. अगर आप पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी के अंदर आते हैं तो यस करेंगे और यहाँ से आप टाइप सेलेक्ट कर लेंगे, और अगर आप नहीं आते हैं तो यहाँ से आप नो कर लेंगे। फिर आपको यहाँ पर सबसे नीचे आ जाना है, are you seeking relaxation under widow divorced women woman judicially separated from their husband and who are not remarried. तो यहाँ पर अगर आप डिवोर्स्ड वुमेन है या फिर विडो है और एज रिलैक्सेशन चाहते हैं तो आप यहाँ पर यस करेंगे, अन्यथा आप यहाँ नो कर लेंगे। और अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो यस करेंगे, अन्यथा नो कर लेंगे। वहीं डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन है तो यस, अन्यथा नो। आगे आएंगे तो यहाँ पर है are you dependent of ex serviceman killed in action, अगर है तो यस, अन्यथा यहाँ पर भी आप नो कर लेंगे। और अगर आप डिफेंस पर्सनल हैं तो यस करेंगे और यहाँ पर भी अगर नहीं है तो आप नो कर लेंगे। फिर यहाँ नीचे आएंगे तो are you departmental FCI employ, FCI के अंदर आप एम्प्लॉय है तो यस करेंगे और अगर नहीं है तो आप यहाँ पर भी नो कर लेंगे। फिर यहाँ पर है do you belong to religious minority community, अगर आप रिलीजियस माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हो तो आप यस करेंगे, अन्यथा यहाँ पर भी आप नो कर लेंगे। फिर यहाँ पर आप नीचे आ जाएंगे तो नेशनलिटी या सिटीजनशिप आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद स्टेट ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पर सेंटर है फेज़ वन के लिए, तो फेज़ वन के लिए आप कहाँ लेना चाहते हैं आपको यहाँ बताना है और सेंटर यहाँ पर जो है आपको यहाँ से फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर फेज़ टू के लिए भी आप फिल कर देंगे और फेज़ टू पर यहाँ पर सेंटर आपको फिल करना है। फिर यहाँ नीचे आ जाएंगे तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आपको फिल कर लेनी है। फिर यहाँ पर अपना जेंडर आप सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर है do you have twin brother या सिस्टर, अगर जुड़वा भाई या बहन है तो आप यस करेंगे, अन्यथा आप नो कर लेंगे। उसके बाद यहाँ नीचे आएंगे तो जेंडर ऑफ ट्विन देखने को मिल रहा है, अगर आप यस करेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ नीचे आएंगे मैरिटल स्टेटस यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अपने फादर का नाम, अपने मदर का नाम और स्पाउस, अगर आप यहाँ पर मैरिड के केस में हैं तो यहाँ पर स्पाउस का नाम आप भरेंगे, अन्यथा आप नहीं भरेंगे। फिर एड्रेस यहाँ पर आप फिल करेंगे जो कि कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस देखने को मिल रहा है। हो सकता है आप लाइन वन के अंदर ही फिल कर दे और अगर जरूरत पड़े तो आप लाइन टू और लाइन थ्री का इस्तेमाल भी कर ले। लाइन टू और लाइन थ्री जरूरी नहीं है। फिर यहाँ पर आप अपने डिस्ट्रिक्ट का जो है नाम लिख देंगे और अपने राज्य को भी यहाँ से जो है सेलेक्ट कर लेंगे और पिन कोड यहाँ पर आप फिल करेंगे। और उसके बाद दोस्तों अगर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है परमानेंट एड्रेस के, तो आप यहाँ राइट करेंगे तो ये कॉपी हो जाएगा खुद ब खुद। फिर नीचे आएंगे, यहाँ पर choose the address for GST invoicing, तो यहाँ पर जीएसटी इनवॉइसिंग के लिए आप कौन सा जो एड्रेस है वो चूज करना चाहते हैं, अपना परमानेंट या फिर कम्युनिकेशन एड्रेस। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये सारी डिटेल आप चेक कर देंगे, वैलिडेट your details पर क्लिक करेंगे, सारी डिटेल अगर सही है तो यहाँ पर वैलिडेट हो जाएगा। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और लैंग्वेज का ऑप्शन आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर से आप अपनी डिग्री जो है सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर जो है डेट ऑफ पासिंग यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे, परसेंटेज यहाँ पर आप लिखेंगे और यहाँ पर फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास यानी आप फर्स्ट डिवीजन पास हुए हैं, सेकंड डिवीजन पास हुए हैं, ये आपको बताना है। इसके साथ ही अगर आपकी पोस्ट में कोई डिप्लोमा चाहिए तो वो भी आप यहाँ से फिल कर लेंगे। पोस्ट ग्रेजुएशन आपने करके रखी है तो उसे भी आप फिल कर सकते हैं और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन भी आप यहाँ फिल कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर है do you have proficiency in use of computer, अगर आप यूज ऑफ कंप्यूटर जानते हैं तो आप यस कर देंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस है तो आप उसे फिल कर लेंगे यहाँ पर, और अगर दो तीन एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर ऐड कर देंगे, यानी दो तीन कंपनीज में अगर आपने काम करके रखा है तो आप यहाँ ऐड कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लैंग्वेज आपको कौन कौन सी आती है, आपको यहाँ पर क्या बत, क्या करना है यहाँ बता देना है। रीड भी कर सकते हैं, उसे राइट भी कर सकते हैं और स्पीक भी कर सकते हैं, आपको यहाँ पर बताना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप इसे भी कर लेंगे और यहाँ पर जो है वैलिडेट your details पर क्लिक करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट पर आप क्लिक कर देंगे। फिर दोस्तों आपके सामने पूरा प्रीव्यू आ जाएगा। यहाँ पर क्या करेंगे आप यहाँ पर राइट टिक कर देंगे। उसके बाद I agree पर भी आप क्लिक कर देंगे और कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पर आप क्लिक कर देंगे। कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते ही आप जो है अगले पेज पर आ जाएंगे। कुछ इस प्रकार का पेज आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन और हैंड रिटन डिक्लेरेशन, ये जो हैंड रिटन डिक्लेरेशन है इसका फॉर्मेट भी आपको हमारी website education India live dot com पर मिल जाएगा। उससे आप पेपर पर लिखेंगे, अपने साइन करेंगे और इसे अपलोड यहाँ पर कर देंगे। ये सिक्योरिटी कोड डालेंगे और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हैं तो पेमेंट का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा और आप प्रिंट आउट ले लेंगे। और अगर आप किसी अन्य कैटेगरी से जैसे अनरिजर्व या फिर ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो फिर आपको पे करने पड़ेंगे पाँच सौ रुपये। उसके बाद यहाँ पर आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे। इस प्रकार से आप फॉर्म भर पाएंगे। ये थी पूरी जानकारी फॉर्म भरने को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक करिएगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए।